Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आज आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और टाइमलेस है। देखते हैं कि क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन और कैसा फील कर रहे हैं। द सन, सनसेट्स किसी को पसंद हो सकते हैं, सनराइज नेचर लवर हो सकता है कोई। सो लेट्स स्टार्ट। बॉटम पर हमारे पास है the magician, manifestation, we have three of wands, two of pentacles, no it's two of swords, but इसमें सारी एनर्जीज हैं। No <laughs> it's two of pentacles, yes. So but इसमें ओ वाओ द मैजिशियन, वो वाओ टू ऑफ पेंटिकल्स और मैजिशियन का थोड़ा थोड़ा इमेज एक जैसा है। Very interesting. Wheel of fortune, okay, oh my, oh my god, this is amazing, right? Shuffling के दौरान हमें ये दोनों कार्ड्स नज़र आए थे। Wow, magic. Four of pentacles, oh wow. आपने नोटिस किया कि इन तीन कार्ड्स में हाथ खुले हैं, विच मीन्स कि ये इंसान रिसेप्टिव हैं। Seven of swords and eight of swords. I really feel कि आपके पर्सन के बहुत नेगेटिव बिलीफ्स थे। ये है टू ऑफ सोर्ड्स। बहुत नेगेटिव बिलीफ्स थे, बहुत ज़्यादा उनको लगता है कि था, आई फील लगता था कि I can't do anything, I can't make things happen. ये इंसान एक्सप्रेसिव भी नहीं रहे हैं पास्ट में और ये इंसान रिसेप्टिव भी नहीं रहे, ये इंसान रिस्क नहीं लेना जानते थे लाइफ में। बट आई जस्ट फील के when it comes to you and their life generally, ये इंसान अपने आप को ओपन करना शुरू हो गए हैं न्यू पॉसिबिलिटीज़ के लिए। ये जो इमेजेस हैं इनसे हमें पता चल रहा है कि एक इंसान अपने आप को ओपन कर रहा है, अपने दिल को, अपनी हार्ट स्पेस को ओपन कर रहा है न्यू पॉसिबिलिटीज़ के लिए। और ये इंसान ऑप्टिमिस्ट, ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच रखने की कोशिश कर रहे हैं लाइफ के बारे में, पॉजिटिव होने की कोशिश कर रहे हैं। आपके पर्सन का बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम रहा है कि वो होल्ड ऑन करते हैं, बहुत ज़्यादा ग्रजेस रखना, होल्ड ऑन करना चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा उनकी आदत रही है। सेल्फ इम्प्रिजनमेंट, नेगेटिव बिलीफ्स में अपने आप को स्टक रखना, अपने ख़यालात को कभी ना बदलना, बेहद रिजिड होना अपने ख़यालात में, ये बहुत चीज़ें उनके अंदर रही हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये एक उनके अंदर ह्यूज चेंज आना शुरू हो गया है कि वो चेंज के लिए रिसेप्टिव होना शुरू हो गया, अपने हार्ट को उन्होंने, हार्ट स्पेस को ओपन करना शुरू किया है, ये लर्न करना शुरू किया है कि हर दफ़ा I can't be right, right.
मैं भी गलत हो सकता हूँ, मुझसे गलतियाँ हो सकती हैं, मेरे ये बिलीफ्स गलत हो सकते हैं, बिलीफ्स चेंज हो सकते हैं, ये जो मैंने नेगेटिव चीज़ें अपने जहन में पाल रखी हैं ये गलत हो सकती हैं। सो आई जस्ट फील कि वो ये लर्न करना शुरू हुए हैं। जब उन्होंने ये लर्न करना शुरू किया है तो उन्हें एंडलेस पॉसिबिलिटीज़ नज़र आई हैं, क्योंकि अपने रिजिड माइंड सेट के साथ पहले उन्हें कोई पॉसिबिलिटी आपके साथ नज़र नहीं आ रही थी, कुछ भी पॉजिटिव नज़र नहीं आ रहा था उन्हें। जैसे ही वो रिसेप्टिव हुए हैं उन्हें एंडलेस पॉसिबिलिटीज़ नज़र आना शुरू हुई हैं। दे रियली होप कि गुड फॉर्चून आ रही है, दे रियली होप के लक उनकी तरफ है, उनकी जो किस्मत का दरवाज़ा है वो खुलने लगा है, उनको ऐसा फील हो रहा है। सो, यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस, जेमिनाई बहुत स्ट्रॉन्ग हैं यहाँ पर। इसमें से कोई आपका या उनका स्टार साइन हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। सो आई फील के wow notification, I don't know आपको आवाज़ आई है या नहीं, हो सकता है ये इंसान अचानक से आपको रीच आउट करेंगे, बहुत जल्द नोटिफिकेशन मिलेगा उनके नाम का आपको। सो आई फील कि ये इंसान में भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं या आप उनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। They do have a lot of passion and feelings for you, और मे बी इतना पैशन है उनके दिल में कि ऑलमोस्ट ये इंसान डरते हैं उस पैशन से, बट अब वो ओपन होना क्योंकि शुरू हो गए हैं और उनको ये रियलाइजेशन है कि उन्हें डरने की ज़रूरत किस बात की है, बिल्कुल नहीं है। उनको अपनी हार्ट स्पेस को ओपन करना है और उनको अलाउ करना है अपने आप को कि वो इस ब्लिस को, इस कनेक्शन को एंजॉय कर सकें और फ्यूचर के बारे में बहुत ऑप्टिमिस्टिक होने की कोशिश कर रहे हैं। प्लस जिन लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस है, ये इंसान बहुत जल्द ट्रैवल करने वाले हैं। सो, ये आप लोगों की quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.